देवी के पराक्रम के आगे हर दैत्य शक्ति हारी है, सांवरे के छप्पन भोग पर भी एक तुलसी भारी है। राधे राधे एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ वीडियो लेकर आई हूँ कि एकादशी के दिन आप तुलसी की पूजा कैसे करें कि आपके घर में सुख शांति और समृद्धि की वृद्धि हो। और देखिए, इस टॉपिक के साथ ही आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि एकादशी के दिन तो तुलसी को जल चढ़ाया जा सकता है या नहीं, या फिर तुलसी दल तोड़ा जा सकता है या नहीं। तो आपको इस सभी बातों के उत्तर मिल जाएंगे। वीडियो में मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर कीजिए। मेरे नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एकादशी तिथि जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि मानी जाती है। इस दिन का कई लोग व्रत भी करते हैं भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए। और क्योंकि भगवान विष्णु को तुलसी अति प्रिय है, तो अगर आप तुलसी की सेवा करेंगे, पूजा करेंगे तो भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। और भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं तो, तो जो माता लक्ष्मी है उनका स्थायी निवास आपके घर में अवश्य होता है। तो चलिए देखते हैं पहले कि इस पूजा में आपको क्या सामग्री लगेगी। तो इसके लिए एकादशी के दिन पूजा कर रहे हैं तो इसके लिए आपको चाहिए फूल, तुलसी दल और जल और साथ में घी का दीपक और हल्दी, रोली, कुमकुम। और एकादशी तिथि में चावल का स्पर्श जो है वर्जित माना जाता है, तो आप तिल का इस्तेमाल कर सकते हैं पूजा के लिए और कोई भी सीजनी फल ले सकते हैं। और भोग प्रसाद अगर आपने कुछ मीठा बनाया तो आप वो भी अर्पित कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने भोग कुछ मीठा नहीं हो पाया मेरे पास अरेंज, तो केवल मैं सीजनल फल अर्पित करूँगी। देखिए, तो एकादशी के दिन अगर आपके पास शालिग्राम जी का इस तरह का विग्रह है तो आप तो शालिग्राम जी के विग्रह को तुलसी माता के साथ रखकर उनको जल अर्पित कर सकते हैं, उनको हल्दी, रोली, चंदन और कुमकुम लगा सकते हैं। या फिर आपके पास लड्डू गोपाल का कोई विग्रह हो, आप वो रख कर तुलसी दोनों को एक साथ जल दे सकते हैं एकादशी के दिन। लेकिन अगर इन दोनों में से ही आपके पास कुछ ना हो, तुलसी माता अकेली हैं मतलब, तो आप अकेले पूजा कर रहे हैं तुलसी माता की, तो फिर इस दिन आपको जल नहीं चढ़ाना होता है एकादशी के दिन, ना ही तुलसी माता को छूना होता है। आप दूर से ही सारी चीज़ें अर्पित कर सकते हैं और दीपक केवल आप इस दिन जलाएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने शालिग्राम जी को हल्दी, रोली और चंदन, तिल अर्पित किया। उसी तरह तुलसी माता को अर्पित किया, पुष्प अर्पित किए। और अब मैंने जो है वो तिल और फूल फूलों का स्थान देकर दीपक को स्थान दिया है। और और भगवान को कि मतलब इस तरह तुलसी माता को आपके पास अगर देखिए श्रृंगार लाए हों तो आप श्रृंगार भी चढ़ा सकते हैं। बहुत ही सरल तरीके से मैं हर एकादशी को मैं व्रत नहीं रहती हूँ, लेकिन वह एकादशी को इस तरह से पूजा ज़रूर करती हूँ। और इस दीपक मैंने जला लिया है और इसके बाद जो है भगवान को भोग प्रसाद अर्पित करेंगे। भोग प्रसाद अर्पित करने के बाद आपको भगवान की आरती करनी होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि आपके पास विग्रह ना हो तो आपको केवल भगवान के तुलसी जी के आगे दीपक जलाना होता है, इस दिन स्पर्श नहीं करना होता है। माता तुलसी की आरती करेंगे और नमो नमो तुलसा महारानी हरि की पटरानी नमो नमो, ये वाली आरती करेंगे। उसके बाद माता तुलसी के फेरी लेने का विशेष महत्व है, तो आप ग्यारह इक्कीस इक्यावन फेरी ले सकते हैं अगर जगह है तो, नहीं है तो अपने स्थान पर आप ग्यारह इक्कीस बार पर अपने खुद ही गोल घूमकर भी आप परिक्रमा कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप पूजा करेंगे तो आपके घर में सुख सौभाग्य की वृद्धि होगी। Thank.